भारत जो कि एक वक्त पहले दूसरे देशों से हथियार मंगाया करता था, आज वही दुनिया भर में अपने हथियार बांटने के लिए तैयार है और ये बातें चीन, जर्मनी और रूस जैसे देशों को हजम नहीं हो रही है। खास करके तब जब भारत ने दुनिया का सबसे खतरनाक हवाई शैतान बनकर तैयार किया है तो क्या है पूरी खबर और कैसे? भारत लगातार अपनी डिफेंस पावर को मजबूत करता जा रहा है। आज हम सब कुछ जानेंगे, बस हमारे साथ वीडियो में इसी तरह बने रहे, क्योंकि वीडियो के अंत तक आपको इस बात पर गर्व होगा कि आप एक हिंदुस्तानी हैं। दोस्तों, एक तरफ चीन और जर्मनी जैसे विकसित देश आपस में मिलकर भारत के अर्जुन टैंक्स में इस्तेमाल होने वाले इंजन की सप्लाई बंद कर देते हैं, तो वही भारत ने भी ईंट का जवाब पत्थर से देने का फैसला कर लिया है। तभी तो हाल ही में एक खबर सामने आई कि भारत ने ये डिसीजन ले लिया है कि अब तक दूसरे देशों से जो Fighter Jets खरीदे जाते थे, अब उनकी खरीद बंद कर दी जाएगी, क्योंकि अब डीआरडीओ के वैज्ञानिक खुद एडवांस टेक्नोलॉजी से लैस फिफ्थ जनरेशन के Fighter Jets तैयार कर रहे हैं। अब तक इस बात को खुफिया रखा जा रहा था, लेकिन जैसे ही जर्मनी ने टैंक्स में लगने वाले इंजन को देने से इनकार किया, वैसे ही भारत ने अपनी ताकत का एक छोटा सा नमूना दिखाते हुए इस बात को दुनिया के सामने लाकर खड़ा कर दिया। दोस्तों, हाल ही में यह खबर सामने आई कि भारत की डीआरडीओ ने इंडिजीनस टेक्नोलॉजी पर फिफ्थ जनरेशन के Fighter Jets को बनाना शुरू कर दिया है और जो Fighter Jets भारत में बनकर तैयार हो रहे हैं, उसकी स्पीड सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल से भी ज्यादा होने वाली है। यानी कि जिस तरह भारत मिसाइल के प्रोडक्शन में महारत हासिल कर चुका है और सुपरसोनिक ब्रह्मोस मिसाइल को भारत में पूरी तरह से तैयार किया जा रहा है, इसमें लगने वाले हथियार से लेकर छोटे से छोटे टूल्स तक हर एक चीज भारत में बनकर तैयार हो रही है। ठीक उसी तरह सुपरसोनिक स्पीड वाले Fighter Jets को भी भारत पूरी तरह से इंडिजीनस तौर पर डेवलप करना चाहता है। वैसे अगर देखा जाए तो भारत में फिफ्थ जनरेशन के Fighter Jets को बनाने का प्रोजेक्ट पिछले साल ही तय हो गया था, लेकिन इस प्रोजेक्ट में डीले हो रहा था, क्योंकि भारत की तो आदत है जब तक धोखा ना मिले हम तब तक दूसरों का सहारा लेकर चलते हैं। लेकिन जैसे ही वाले इंजन को देने से इनकार किया, वैसे ही भारत ने अपनी ताकत का एक छोटा सा नमूना दिखाते हुए इस बात को दुनिया के सामने लाकर खड़ा कर दिया। दोस्तों, हाल ही में यह खबर सामने आई कि भारत की डीआरडीओ ने इंडिजीनस टेक्नोलॉजी पर फिफ्थ जनरेशन के Fighter Jets को बनाना शुरू कर दिया है और जो Fighter Jets भारत में बनकर तैयार हो रहे हैं, उसकी स्पीड सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल से भी ज्यादा होने वाली है। यानी कि जिस तरह भारत मिसाइल के प्रोडक्शन में महारत हासिल कर चुका है और सुपरसोनिक ब्रह्मोस मिसाइल को भारत में पूरी तरह से तैयार किया जा रहा है, इसमें लगने वाले हथियार से लेकर छोटे से छोटे टूल्स तक हर एक चीज भारत में बनकर तैयार हो रही है।
ठीक उसी तरह सुपरसोनिक स्पीड वाले Fighter Jets को भी भारत पूरी तरह से इंडिजीन्स तौर पर डेवलप करना चाहता है। वैसे अगर देखा जाए तो भारत में फिफ्थ जनरेशन के Fighter Jets को बनाने का प्रोजेक्ट पिछले साल ही तय हो गया था, लेकिन इस प्रोजेक्ट में डीले हो रहा था, क्योंकि भारत की तो आदत है जब तक धोखा ना मिले हम तब तक दूसरों का सहारा लेकर चलते हैं। लेकिन जैसे ही Fighter Jets को पूरी तरह से स्वदेशी तौर पर बनाया जा सके। और दोस्तों, बात केवल Fighter Jets की ही नहीं है, बल्कि कई तरह के डिफेंस इक्विपमेंट को पूरी तरह से भारत में तैयार किया जा रहा है, जिसका जिम्मा डीआरडीओ और कल्याणी ग्रुप के कंधों पर है। इन हथियारों में इस्तेमाल होने वाले सभी मटेरियल्स और इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट्स भारत में खुद मैन्युफैक्चर किया गया है, जो कि मेक इन इंडिया प्रोजेक्ट को और भी ज्यादा बड़े लेवल पर ले जा रहे हैं, क्योंकि आत्मनिर्भर भारत होने का सपना तो हर किसी ने देखा है, लेकिन शायद ही किसी ने सोचा होगा कि भारत इसकी सबसे बड़ी शुरुआत अपनी डिफेंस पावर को मजबूत करके करेगा। अब जैसे जैसे भारत डिफेंस सेक्टर में आत्मनिर्भर बनता जा रहा है, वैसे वैसे दूसरे देशों के पसीने छूटते जा रहे हैं। दोस्तों, अभी तक भारत ज्यादातर इक्विपमेंट्स फ्रांस, रूस और जर्मनी से खरीदता था, और भारत के अलावा भी जो ज्यादातर अफ्रीका, यूरोप और मिडिल ईस्ट के देश है, वो डिफेंस के मामले में जर्मनी और रूस पर ही डिपेंडेंट है, जिसकी वजह से ये देश अपनी मनमानी कीमत लगाकर काफी महंगे दामों में हथियारों और उनसे जुड़े टूल्स की सप्लाई करते थे। लेकिन अब ये तानाशाही नहीं चलेगी, क्योंकि मैदान में भारत ने भी झंडा गाड़ दिया है और दुनिया को ये बता दिया है कि वो न केवल अपने लिए बल्कि उन सभी छोटे देशों के लिए डिफेंस इक्विपमेंट्स तैयार कर रहा है जिन्हें उनकी जरूरत है। ऐसे में भारत की कंपनियां डिफेंस सेक्टर में जैसे जैसे आगे बढ़ रही हैं, वैसे वैसे अफ्रीका के कुछ देश और सऊदी अरब भारत से डिफेंस इक्विपमेंट्स खरीदना चाहते हैं। और इतना ही नहीं, आर्मेनिया जो कि पश्चिम एशिया का देश है, वो तो पूरी तरह से भारत की तरफ रुख कर चुका है, जिसने भारत से हाल ही में ATAGS खरीदने का आर्डर दिया है। आर्मेनिया भारत से लगभग चौरासी advanced towed artillery gun system खरीद रहा है, जिसके लिए भारत और आर्मेनिया के बीच 155 मिलियन डॉलर की डील फाइनल हो गई है, जो कि भारत के उभरते डिफेंस इंडस्ट्री के लिए मील का पत्थर साबित होने वाला है। दोस्तों, ATAGS की बात करी जाए तो ये एडवांस लेवल की टोप होती है, जिसे भारत ने खुद बिल्कुल इंडिजीन्स टेक्नोलॉजी से डेवलप किया है। ये टोप लगभग 48 किलोमीटर की रेंज में किसी भी टारगेट को निशाना बना सकती है। और दोस्तों, हैरानी की बात तो ये है कि भारत ने यह जो गन सिस्टम बनाया है, इतनी रेंज वाला वाला गन सिस्टम अभी तक कई सारे बड़े बड़े देश भी डेवलप नहीं कर पाए हैं। ऐसे में भारत अब फिफ्थ जनरेशन वाले Fighter Jets को डेवलप करके डिफेंस के मामले में भी दुनिया को उसकी औकात दिखाने के लिए तैयार है।
तभी तो भारत में इस वक्त पहले से ही 36 राफेल Fighter Jets मौजूद है, जिसे भारत ने फ्रांस से खरीदा है। और इतना ही नहीं, भारत ने 26 और rafale Fighter Jets खरीदने का डिसीजन लिया था, लेकिन अब भारत का माथा घूम गया है। तभी तो वो दूसरे देशों पर निर्भर न रहकर खुद ही फिफ्थ जनरेशन का फाइटर जेट डेवलप्ड करने में लग गया है। और वैसे भी भारत के सुपरसोनिक Fighter Jets के सामने फ्रांस के rafale Fighter Jets कुछ भी नहीं है। यहां तक कि अमेरिका जैसे ताकतवर देश के पास भी जो एडवांस और लेटेस्ट Fighter Jets मौजूद है, उससे भी कई ज्यादा भारत के फिफ्थ जनरेशन वाले Fighter Jets की स्पीड होने वाली है। ऐसे में हमारे स्वदेशी Fighter Jets डेवलप होने के बाद इस बात की भी पूरी संभावना है कि भारत ने फ्रांस से जो 26 और राफेल खरीदने का निर्णय लिया है, उसे भी कैंसिल कर दिया जाए और वैसे भी इस वक्त भारत के पास राफेल को मिला दिया जाए तो लगभग 1700 एयरक्राफ्ट मौजूद है, जिसमें से नो कॉम्बैट एयरक्राफ्ट्स हैं। लेकिन इसमें सबसे बड़ी समस्या यह है कि ज्यादातर एयरक्राफ्ट्स विदेश से ही खरीदे गए हैं। बहुत कम ही ऐसे एयरक्राफ्ट्स हैं जो कि भारत ने फुल्ली डेवलप्ड किया हो। ऐसे में भारत का अचानक से ही इतने बड़े लेवल पर सुपरसोनिक फिफ्थ जनरेशन एयरक्राफ्ट तैयार करना बहुत बड़ी बात है, क्योंकि कंपैरिजन किया जाए तो इस समय रूस, चीन और अमेरिका जैसे कुछ चुनिंदा देशों के पास ही फिफ्थ जनरेशन वाले Fighter Jets है, लेकिन भारत जो फिफ्थ जनरेशन वाला फाइटर जेट डेवलप कर रहा है, उसकी कैपेसिटी इन देशों में मौजूद Fighter Jets के कंपैरिजन में काफी ज्यादा है। बाकी आप इस पर क्या कहना चाहते हैं? आपको भारत की ये डेवलपमेंट कैसी लगी? comment में जरूर बताइएगा। और इसी तरह की वीडियोस को लगातार देखते रहने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और subscribe करना ना भूलें।